तो what's up guys welcome back to another fresh new news video और ये होने वाली है भाई काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ वीडियो तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। पहले न्यूज़ निकल कर आ रही है भाई मेरे रिलेटेड जैसा कि मैंने कल कवर किया था जहाँ पर गोबलिन भाई की चैट लीक हुई थी फॉर Jonathan एंड मैंने वो वीडियो बनाई थी काफ़ी सारे यूट्यूबर्स के वीडियो के बनाने बाद, क्योंकि उनकी वीडियो से एक नेगेटिव वाइब आ रही थी। एंड मेरा इंटेंशन बस यही था कि मैं लोगों को बताऊँ कि इसको लेकर हमें हेट स्प्रेड बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। और अगर आप वापस से जाकर वो वीडियो दोबारा देखोगे तो आपको समझ आ जाएगा कि मैंने किस वे में वो स्टोरी को कवर किया था। एंड स्टिल गाइस उसके बाद भी मेरे को इतने सारे हेटेड मैसेजेस आए स्टोरी टैग्स में एंड what not और गाइस जो लोग मेरे चैनल और मेरी वीडियोस को रेगुलर देखते हैं उनको पता ही होगा कि भाई मैं कोई भी कंट्रोवर्सी या फिर कोई भी हेट को स्प्रेड कभी भी नहीं करता हूँ। Still I don't know लोग इतना हेट क्यों करते भाई मैंने तो वो वीडियो इस सेंस में कवर भी नहीं की थी। बाय the way guys कल गोब्लिन भाई लाइव आए थे एंड वहाँ पर उनकी तरफ़ से इस टॉपिक को लेके कोई भी रिप्लाई नहीं आया। और गाइस कल मेरे वो वीडियो अपलोड करने के पहले ही न्यू भाई ने भी इंस्टाग्राम पर डाली थी ये स्टोरी आप अब स्क्रीन पर देख सकते हो जहाँ पर Jonathan है अपनी एमवीपी ट्रॉफी के साथ में। ऊपर उन्होंने इसमें लिखा greatest of all time and yes even of current time ये तो टिक जाएगा। और अगर आप न्यू भाई की स्टोरी भी देखो तो ये कंट्रोवर्सी बढ़ाने के लिए नहीं बल्कि एक छोटी सी हेल्थी ट्रोलिंग है। And guys one last time अगर आप हेटर हो तो please don't watch my videos मैं वीडियोस बनाता हूँ केवल पॉजिटिव माइंड्स पीपल के लिए जो कि आते हैं और हम साथ में वीडियो को एंजॉय करते हैं एंड अपडेटेड रहते हैं what's going on in BGMI community और गाइस नेक्स्ट निकल कर आती है SCOUT भाई की तरफ़ से। कल जब SCOUT भाई लाइव कर रहे थे तो वहाँ पर भाई कुछ हेटर्स आ जाते हैं एंड वो बार बार SCOUT भाई को प्रोवोक करते हैं एंड उसके एंड में SCOUT भाई थोड़े TOXIC भी हो जाते हैं तो उसके बाद उन्होंने इंस्टाग्राम पर डाली थी एक स्टोरी जो कि आप अब स्क्रीन पर देख सकते हो। जहाँ पर बेसिकली उन्होंने वही लिखा कि आज की हमारी स्ट्रीम काफ़ी पॉजिटिव और फन थी, लेकिन स्ट्रीम के एंड में मैं अपनी कूलनेस को थोड़ा लूज कर गया, कुछ लोगों के रीजन से एंड में थोड़ा TOXIC हो गया। आगे उन्होंने उसमें लिखा कि मुझे पता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था और ये कंप्लीटली अनएक्सेप्टेबल है। एंड में इसमें SCOUT भाई ने लिखा sorry for ruining the experience of the stream और गाइस नेक्स्ट निकल कर आती है battle grounds mobile India official LAN के रिलेटेड जहाँ पर बीजीएमआई ऑफिशियल्स ने रिवील कर दिया वो 24 टीम्स जो कि इस टूर्नामेंट में खेलने वाली हैं। एंड वो सभी 24 टीम्स को आप स्क्रीन पोस्ट करके पढ़ सकते हो। एंड बाय the way आपके क्या गेसेस है कि यहाँ से कौन सी टीम जीतकर इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाली है पीएमडब्ल्यूआई में? अपने गेसेस को मुझे कमेंट्स में बताना बिल्कुल भी मत भूलना। और गाइस नेक्स्ट निकल कर आती है e sports and gaming in India के रिलेटेड जहाँ पर Shivanandi and F E A I ने कंबाइनली इंस्टाग्राम पर डाला एक पोस्ट जो कि आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। जिसमें हम देख सकते हैं हमारे बीजीएमआई ई स्पोर्ट के कुछ फ़ेमस नेम जहाँ पर दिल्ली में एक मीटिंग रखी गई थी e sports and gaming community को स्ट्रॉन्ग करने के लिए, ताकि कुछ रूल्स एंड पॉलिसीज़ बन सके, ताकि ई स्पोर्ट हो सके बिना किसी चीट के बिल्कुल क्लीन सो यार this was a very good initiative हमारे e sports and gaming community के लिए। और गाइस नेक्स्ट निकल कर आती है वीरू भाई के रिलेटेड जहाँ पर अपकमिंग लैंड में हमको वो खेलते हुए दिख सकते हैं। एंड जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस एक न्यूज़ में बताया कि रेकनिंग ई स्पोर्ट को भी बीजीएमआई ऑफिशियल लैंड में इनवाइट मिला है। सो लुक्स लाइक कि हमको रेकनिंग ई स्पोर्ट की तरफ़ से वीरू भाई भी खेलते हुए दिख सकते हैं। गाइस नेक्स्ट एक काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ है जहाँ पर हमको एक फ़ैन मोमेंट भी देखने को मिला। जैसा कि काफ़ी दिनों से सेंसेई भाई अपने स्ट्रीम पर भी बोलते थे कि मोर्टल भाई उनके हैं फॉर Esports.
आइडल
तो लैन में सेंसेई मिले होंगे मोर्टल से एंड इसके बाद उन्होंने इंस्टाग्राम पर डाली एक स्टोरी पर उन्होंने लिखा फाइनली मेट माई आइडल।
जहाँ।
तो बस गाइस फ़िलहाल के लिए वीडियो में इतना ही था। वीडियो को लाइक एंड चैनल को subscribe and I will see you guys in the evening. या बाय बाय।